नमस्कार दोस्तों, मैं Sujeet Kumar IPT Excel school से आपका स्वागत करता हूं हमारे इस ऑनलाइन वीडियो tutorial में, जहां आप सीखते हैं MIS report automation. दोस्तों, आज हम SQL Server के बारे में बात करने जा रहे हैं कि SQL Server 2017 को कैसे आप डाउनलोड करेंगे, कैसे install करेंगे और कहां से मिलेगा आपको। तो जैसे कि मैं पहले भी बहुत सारे वीडियोज में बता चुका हूं कि SQL Server के दो पार्ट है, दूसरा डेवलपर मतलब कि एंटरप्राइजेस वर्जन है और दूसरा है आपका express version. Express version free है। तो गूगल में आप SQL Express version, SQL Server Express version को आप टाइप करें तो आपको पहला ही रिजल्ट आपको माइक्रोसॉफ्ट के साथ मिल जाएगा। आप इसको क्लिक करें और यहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। ये डाउनलोड जो होगा ये आपका होगा डाउनलोड, इसका सेटअप डाउनलोड होगा। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने डाउनलोड किया हुआ है। ये आपका सेटअप डाउनलोड होगा। अब इस सेटअप को आप एक बार रन करें। यस, ये आपका system की पूरी कंफर्मेशन को ले लेगा और उसके हिसाब से सजेस्ट करेगा। इसमें हमारा बेसिक है, कस्टम है, ये आपका डाउनलोड है, डाउनलोड मीडिया है। तो बेसिक वगैरह एक क्या होता है कि ऑटोमेटिक डाउनलोड करके आपका install भी कर देगा, लेकिन इसमें क्या होता है कि थोड़ा सा मान लो बीच में इंटरनेट कनेक्शन टूट गया वगैरह हो गया तो दिक्कत हो जाती है, या फिर आपका स्पेस फुल हो गया तो दिक्कत होने के चांसेस होते हैं। तो मैं डाउनलोड मीडिया पे क्लिक करता हूँ। अब इसके तीन चार वर्जन है। एक आपका है core, express core, SQL server engine only, ये आपका आता है लोकल डेटाबेस, लेकिन इसमें से नहीं, आप इसको डाउनलोड करें। ये 710 MB का जो है पूरा आपका SQL server engine full tax services and reporting services सब कुछ के साथ आएगा। ये सही है। इसको सेलेक्ट कीजिए, लोकेशन दीजिए और आप डाउनलोड पे क्लिक कर दीजिए। ये डाउनलोड हो जाएगा। जब ये डाउनलोड हो जाएगा तो फिर आप जाए जहां आपका डाउनलोड होके सेव होगा, जहां पे लोकेशन आपने दिया है। ये रहा हमारा ये 710 MB का। आप इस पे डबल क्लिक करके ओपन कीजिए। जैसे डबल क्लिक करके ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का आइकन दिखेगा, ओपन होगा। इसमें सबसे पहले आपका ये आएगा प्लानिंग का आएगा कि भाई आप चेक कर लोगे कि आपके हार्डवेयर रिक्वायरमेंट क्या है, सिक्योरिटी रिक्वायरमेंट क्या है, ऑनलाइन रिलीज वगैरह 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 है, आप चेक कर सकते हो। इसके अलावा आप इंस्टॉलेशन में जाएंगे तो यहाँ आपका आएगा new SQL server stand alone installations and add the feature existing installation, इस पे क्लिक करेंगे और ये थोड़ा सा install होने में टाइम लगता है, तो थोड़ा सा वेट कीजिए।
उसके बाद यहाँ पे एक्सेप्ट ये आएगा आपके सामने, एक्सेप्ट कीजिए, नेक्स्ट। ये आपका ग्लोबल रूल चेक करेगा, पास हो गया, फिर नेक्स्ट कीजिए। अब आपका ये सेटअप install को ये कर रहा है, आपका रूल चेक कर रहा है। ओके, अब आपका इसमें से आप क्या क्या सेलेक्ट करेंगे, डिफॉल्ट जो है सिलेक्ट हो जाता है, इसमें से कुछ चीज़ आप हटा भी सकते हैं, कुछ चीज़ रख भी चलते हैं। अब यहाँ पे नेक्स्ट कीजिए, थोड़ा सा इंतजार करने के लिए बोल रहा है। अब यह आता है बारी आपका नेम, कि आप अपने डेट SQL Server का नेम और आईडी क्या रखना चाहते हैं। यहाँ पे मैं नाम दे देता हूँ आईपीटी, ये सर आईपीटी हो गया, और फिर इसको नेक्स्ट करते हैं। ये आपके सर्विसेज दिखा रहा है पूरा, और उसको आप कीजिए यहाँ पे ऑटोमेटिक कर देता हूँ मैं, फिर नेक्स्ट। अब आ गया सर्वर कॉन्फ़िगरेशन। यहाँ पे आप सर्वर का नाम वगैरह दे सकते हैं। नाम यहाँ दिया हुआ है कि भाई सर्वर का एडमिनिस्ट्रेटर ये रहेगा, कोई और यूजर वगैरह है तो आप इसको यूज कर सकते हैं। और इस अगर आप इसमें पासवर्ड, जैसे कि आप चाहते हैं कि भाई डेटाबेस को खोलने से पहले पासवर्ड डले, तो आप यहाँ पे अपना पासवर्ड सेट कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे Windows पे चल रहा है कि विंडो के जैसे जिसने विंडो ओपन कर लिया, आपका Computer ओपन कर लिया, वो आपका डेटाबेस भी ओपन कर सकता है। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि क्या करना है। data डायरेक्टरीज, टाइम डेटाबेस, ये सब का लोकेशंस है। आपके system में अगर स्पेस वगैरह नहीं है तो आप इसको डिफरेंट लोकेशन में दे सकते हैं। लेकिन सर चेक करने की जरूरत नहीं पड़ती है अगर डिफॉल्ट सेटिंग होता है। फिर मैं इसको नेक्स्ट करता हूँ।
और ये टर्म एंड कंडीशन है, मैंने इसको एक्सेप्ट किया। फिर आप इसको नेक्स्ट कीजिए। अब यहाँ पे आगे थोड़ा सा टाइम लेगा तो आप पेशेंस रखिए। ये आपका install पाइथन कंसोल है, तो इसको आप यस कीजिए, एक्सेप्ट कीजिए। फिर आप इसको नेक्स्ट पे क्लिक कीजिए। अब ये इंस्टॉलेशन प्रोग्रेस में चल रहा है। अब धीरे धीरे install होगा और install होने में थोड़ा सा टाइम कंज्यूम करेगा, तो थोड़ा सा पेशेंस रखिए।